दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा के अंदर विधानसभा का चुनाव चल रहा है। हरियाणा में 5 अक्टूबर को हरियाणा की जनता अपने मतदान से अगले 5 साल का फैसला करेगी कि हरियाणा कौन संभालेगा। हरियाणा को अगर आप माने तो हरियाणा, अगर हरियाणा को आप देखें भौगोलिक हिसाब से तो फिर हरियाणा दिल्ली को घेरे हुए है तीन तरफ से। अगर आप देखें तो फिर हरियाणा के संपर्क में पंजाब है, हरियाणा के संपर्क में राजस्थान है, हरियाणा के टच में उत्तर प्रदेश है। यानी कि चार प्रमुख राज्य हैं जिनसे हरियाणा की सीमाएं लगती हैं। सबसे प्रमुख राज्य है पंजाब और दिल्ली। पंजाब को अगर आप कहें तो इधर कुरुक्षेत्र से जाएं, वहां सिरसा से जाएं तो पंजाब आपको हरियाणा के संपर्क में दिखाई देगा। अंबाला से जाएं तो आपको पंजाब हरियाणा के संपर्क में दिखाई देगा। इतना भी है कि हरियाणा चलेगा फिर पंजाब आ जाएगा, फिर हरियाणा आ जाएगा, हरियाणा चलेगा फिर दिल्ली चलेगा, फिर हरियाणा आ जाएगा। यानी कि आप देखें तो इधर हरियाणा ने जो दिल्ली को घेरा हुआ है तीन तरफ से, वो फरीदाबाद से आप चलें तो फरीदाबाद का बॉर्डर, गुरुग्राम का बॉर्डर, रोहतक का, बहादुरगढ़ का बॉर्डर और इधर करनाल की तरफ करनाल बाईपास यानी कि कुंडली बॉर्डर। ये चार साइड दिल्ली को हरियाणा ने घेरा हुआ है, यानी कि चारों तरफ हरियाणा है। पंजाब की तरफ चलते हैं, जो मैं आपको बता रहा था कि अंबाला, कुरुक्षेत्र, सिरसा, ये तमाम पंचकुला, ये तमाम पंजाब के साथ में जुड़े हुए राज्य हैं, जुड़ा हुआ, ये तमाम पंजाब के साथ जुड़ा हुआ हरियाणा है। विधानसभा के जब चुनाव शुरू हुए, जब टिकटों के आवंटन की बात चल रही थी, गठबंधनों की बात चल रही थी, तो हरियाणा में कांग्रेस और aam aadmi party के गठबंधन की बात चली थी। बात चली थी कि हरियाणा के अंदर कांग्रेस और aam aadmi party का अलायंस हो, हुआ नहीं। बताते हैं कि कांग्रेस ने 4 सीट ऑफर की थी और aam aadmi party 10 सीट चाहती थी हरियाणा में, वो हो ना सका। लोकसभा चुनाव में समझौता हुआ था हरियाणा के अंदर कांग्रेस और aam aadmi party का। कुरुक्षेत्र के अंदर सुशील गुप्ता कैंडिडेट थे इंडिया गठबंधन के aam aadmi party के और नवीन जिंदल थे भारतीय जनता पार्टी के। कांग्रेस के लोग कहा करते हैं कि सुशील गुप्ता को जो वोट मिला था वो कांग्रेस के पक्ष का वोट था, कांग्रेस की साइड का वोट था और इंडिया गठबंधन का वोट था, वो aam aadmi party का वोटर नहीं था, मतदाता नहीं था। अब बात आ जाती है क्योंकि अब विधानसभा का चुनाव है, विधानसभा चुनाव के परिणाम से तय हो जाएगा कि कांग्रेस कितना ठीक कहती थी और aam aadmi party के दावे कितने सही थे।
लेकिन आपके साथ इस वीडियो में मैं चर्चा में हूं एक ऐसे लोकसभा क्षेत्र को लेकर, एक ऐसी लोकसभा क्षेत्र की नौ सीटों को लेकर, यानी कि जिसका बॉर्डर दिल्ली के साथ जुड़ा हुआ है, और वो लोकसभा है फरीदाबाद की। फरीदाबाद लोकसभा के अंदर सभी नौ सीटों पर aam aadmi party के कैंडिडेट हैं। फरीदाबाद लोकसभा की नौ की नौ विधानसभा सीटों पर aam aadmi party ने अपने प्रत्याशी उतारे हैं। लेकिन हमने जो ज़मीनी हकीकत जानने का प्रयास किया, ज़मीनी हकीकत जानी और इसके साथ साथ aam aadmi party के कार्यकर्ताओं के साथ साथ आम जन से जो बात की, उसके अंदर अगर निष्कर्ष आप पहुंचें तो लगता नहीं है कि पूरे फरीदाबाद की नौ विधानसभा सीटों में कोई भी ऐसी विधानसभा सीट हो जहां पर aam aadmi party जमानत बचाना तो दूर की बात है, पाँच हजार वोट तक भी क्रॉस करने की स्थिति में हो। यानी कि नौ विधानसभाओं में कोई भी विधानसभा सीट ऐसी नहीं दिखती जहां पर कि aam aadmi party के प्रत्याशियों को मिलने वाला जो वोट शेयर है वो परसेंटेज वोट शेयर का एक दो परसेंट तीन परसेंट तक भी पहुंच रहा हो। मैं आपको बताता चलूं कि जिन नौ सीटों पर aam aadmi party के कैंडिडेट हैं और उनकी वहां स्थिति क्या है, तो आपसे उनका जिक्र करते चलें। फरीदाबाद के अंदर सबसे पहले बात करेंगे तो होडल विधानसभा है। होडल विधानसभा से aam aadmi party ने एम एल गौतम को अपना कैंडिडेट बनाया है। लेकिन अगर आप होडल के अंदर जा करके पूछें तो किसी को पता नहीं होगा कि कौन कैंडिडेट है और एम एल गौतम आखिर हैं कौन। एम एल गौतम आखिर हैं कौन, आपको कोई बता नहीं पाएगा। 2019 का जो विधानसभा चुनाव हुआ था, इस चुनाव के अंदर aam aadmi party ने जो अपने कैंडिडेट उतारे थे, उसके अंदर होडल के कैंडिडेट को जो वोट मिली थी वो सैकड़ों में रह गई थी, यानी कि चार फिगर में भी नहीं गया था। और इस चुनाव के अंदर भी ये कहा जा रहा है कि होडल के कैंडिडेट को जो वोट मिलेंगी वो हो सकता है नोटा से भी कम हो और सैकड़ों में रह जाएं। अगली विधानसभा की बात करें तो फिर अगली विधानसभा आएगी इसके अंदर हथीन। हथीन विधानसभा से aam aadmi party के जो कैंडिडेट हैं, कैंडिडेट की पहचान है, स्वच्छ छवि के प्रत्याशी भी हैं, आर्मी मैन रिटायर्ड है, लेकिन जमीन पर कुछ नहीं दिखता। aam aadmi party ने यहाँ पे कर्नल राजेंद्र सिंह रावत को चुनाव मैदान में उतारा हुआ है। पिछले दिनों मैंने सुना था कि कर्नल राजेंद्र रावत के लिए भगवंत मान का नाम था कि वो चुनाव प्रचार करने आ रहे हैं। वो आए या नहीं आए ये पता नहीं चल पाया। लेकिन ये ज़रूर है कि एक फरीदाबाद लोकसभा की या पलवल ज़िले की रैली हुई थी जिसमें संजय सिंह आए थे हथीन के अंदर चुनाव शुरू होने से पहले। गैदरिंग तो ठीक थी, लेकिन लोग बता रहे हैं कि उस रैली के अंदर जितने लोग थे, यानी कि लोग लगभग जो 1500-2000 लोग थे, अगर कर्नल राजेंद्र रावत उतनी वोट भी ले जाए तो गनीमत रहेगी। इस वीडियो में हम किसी का हौसला गिराने या तोड़ने या बढ़ाने की बात पर नहीं है, लेकिन हम ये बात जरूर बताना चाहते हैं कि aam aadmi party के कार्यकर्ताओं को भी पता हो कि उनकी वस्तुस्थिति क्या है।
और जो प्रदेश की राजनीति के अंदर इंटरेस्ट रखते हैं वहाँ तक बात पहुँच जाए कि आखिर चल क्या रहा है। अगर अगली विधानसभा की बात करें तो फिर पलवल विधानसभा है। मैं आपको बताता चलूं कि हथीन विधानसभा के अंदर क्योंकि में मुस्लिम और दलित मतदाता aam aadmi party का वोटर माना जाता है, अग्रवाल मतदाता अग्रवाल कम्युनिटी को भी aam aadmi party के साथ माना जाता है। लेकिन अगर जो होडल की मैंने आपसे पहले बात की या हथीन की बात अब कर रहे हैं, तो चाहे वो माइनॉरिटी वोटर है, चाहे वो दलित वोटर है और चाहे वो वैश्य अग्रवाल वोटर है, कहीं दिखाई नहीं पड़ रहा कि कैंडिडेट को उनका समर्थन मिल रहा हो। अगर पलवल विधानसभा की बात करें तो पलवल विधानसभा से aam aadmi party ने धर्मेंद्र सिंह को अपना कैंडिडेट बनाया है। बहुत लंबे समय से धर्मेंद्र सिंह लगे हुए हैं aam aadmi party के अंदर, बहुत लंबे समय से लगे हुए हैं। पिछला चुनाव यहाँ पर कुलदीप कौशिक लड़े थे। कुलदीप कौशिक एक सुलझे हुए नेता माने जाते हैं, लेकिन कुलदीप कौशिक को जो वोट मिला था वो भी तीन अंक में था, यानी कि सैकड़ों में रह गया था, चार अंक में नहीं पहुंचा था। और धर्मेंद्र के बारे में भी लोग यही बता रहे हैं कि वोट जो शेयर होगा वो तीन अंक तक ही सीमित रह जाए, शायद, शायद इससे आगे ना बढ़ पाए। अगर अगली विधानसभा की बात करें तो फिर पृथला विधानसभा है। पृथला विधानसभा के अंदर कौशल ततारपुर कैंडिडेट हैं। मैं आपको बताता चलूं कि aam aadmi party ने वैसे तो कास्ट समीकरण ठीक साधा है। पृथला में कौशल ततारपुर कैंडिडेट हैं, वो ब्राह्मण समाज से आते हैं, ततारपुर उनका गांव है, लेकिन उनके गांव के अंदर भी उनकी वो फिजा नहीं बन पा रही जिससे ये लगे कि वो गांव में भी सम्मान बचाने की स्थिति में रह पाएंगे। कौशल ततारपुर की गणना आपको कहीं नहीं दिखेगी, ज़रूर Social मीडिया पे थोड़ी सी वो पोस्ट अपनी डालते रहते हैं। वोट के मामले में माना जा रहा है कि वो भी कहीं जो वोट शेयर होगा, जो वोट डलेगा, वोट कास्ट होगा, उसका एक परसेंट भी शेयर ले पाएँ। अगर अगली बात करें तो अगली बात फिर बल्लभगढ़ विधानसभा की है। बल्लभगढ़ से रविंद्र फौजदार कैंडिडेट हैं, अच्छे वक्ता हैं, अच्छा पक्ष रखते हैं पार्टी का, अच्छी बात करते हैं, लेकिन इस सब के बावजूद अगर मैं रविंद्र फौजदार के लिए कहूँ, कारोबार भी अच्छा है, स्कूल का कारोबार है और भी सब कारोबार है, लेकिन ग्राउंड पर स्थिति दिखाई नहीं पड़ती। अगर ज़मीनी धरातल पर आंकने की कोशिश करें तो आपको किसी भी सर्वे में रविंद्र फौजदार का नाम चौथे, पाँचवें, छठे इस नंबर तक भी आता हुआ नहीं दिखाई पड़ रहा। अगर यहाँ की बात करें तो रविंद्र फौजदार भी लगता नहीं है कि जो वोट कास्ट होगा यहाँ का उसका दो परसेंट तक भी पहुँच पाएंगे। अगली बात करें तो फिर फरीदाबाद के अंदर एनआईटी विधानसभा सीट है। झाड़ सैतली गांव के रवि डागर यहाँ चुनाव लड़ रहे हैं। अगर चुनाव प्रचार की बात कहें या उनके ग्राउंड की स्थिति के बारे में कहें तो झाड़ सैतली बड़ा गांव है। अगर झाड़ सैतली गांव भी रवि डागर को समर्थन दे देता तो उनका चुनाव उठना वहीं से शुरू हो जाता, लेकिन ना गांव का साथ मिल रहा है ना कहीं और साथ दिखाई पड़ रहा है। एनआईटी के अंदर भी मैं आपको बता दूं कि जाट समाज से रवि डागर आते हैं, मैंने बताया झाड़ सैतली बड़ा गांव है, यहाँ पर माइनॉरिटी वोट बड़ी संख्या में है, यहाँ पर जो प्रवासी वोटर बड़ी संख्या में है, कॉलोनी के वोटर बहुत हैं यहाँ पर, लेकिन रवि डागर साहब का नाम कहीं दिखाई नहीं पड़ता। अगर अगली बात करें तो फिर परवेश मेहता फरीदाबाद 89 से नगर निगम के पार्षद रहे हैं, चुनाव भी लड़ चुके हैं, इंडियन नेशनल लोकदल से भी लड़ चुके हैं, भाजपा से भी लड़ चुके हैं, इस बार aam aadmi party से चुनाव लड़ रहे हैं। धरातल पर कहीं दिखाई नहीं पड़ रहा। मैं आपको बताऊं तो फरीदाबाद की 89 विधानसभा सीट पर पंजाबी मतदाता बहुत बड़ी संख्या में है। परवेश मेहता इकलौता चेहरा वहां पर पंजाबी समाज के हैं, लेकिन ना तो उनका धरातल पर ना कहीं लोगों की आपसी चर्चा में कहीं परवेश मेहता दिखाई नहीं पड़ते। और यहाँ भी मैं वही कहूँगा कि जो वोट शेयर होगा उस वोट शेयर का लगता नहीं है कि वो दो ढाई परसेंट तक भी पहुँच पाए। अगर अगली बात करें तो फिर इस फरीदाबाद लोकसभा की अंतिम विधानसभा सीट तिगांव, मैं आपको बता दूं कि एनआईटी फरीदाबाद ओल्ड और तिगांव का हिस्सा काफ़ी हद तक बिल्कुल बॉर्डर के साथ सिमटा हुआ है। तिगांव विधानसभा इधर आप चाहें तो एक तरफ दिल्ली होगा और एक तरफ हरियाणा होगा, लेकिन जो तिगांव से कैंडिडेट हैं आभास चंदीला, फरीदाबाद की तिगांव विधानसभा सीट में जो मुख्य कैंडिडेट माने जा रहे हैं उनके अंदर कोई आभास चंदीला का नाम आपको लेता हुआ दिखाई नहीं देगा। हालांकि आभास चंदीला पुराने कार्यकर्ता भी हैं। 2014 के चुनाव में आभास चंदीला aam aadmi party से लोकसभा के प्रत्याशी होना चाहते थे, उनको टिकट नहीं मिला था, टिकट झाड़ सैंतली वाले डागर साहब लेकर आए थे उस चुनाव में भी। लेकिन इस चुनाव में आभास चंदीला का मुझे कहीं दिखाई नहीं पड़ता कि वो तिगांव विधानसभा में अपनी कोई प्रेजेंस भी दर्ज करा पाएंगे अच्छे से। ऐसा प्रतीत होता है कि वहाँ पर जो कैंडिडेट मुख्य हैं, यानी कि राजेश नागर वहाँ पे भाजपा के कैंडिडेट हैं, कांग्रेस के बागी ललित नागर वहाँ पर दूसरे कैंडिडेट हैं, लड़ाई इन दोनों के बीच बताई जा रही है। तीसरे कैंडिडेट कांग्रेस के रोहित नागर हैं, एक कैंडिडेट वहाँ पर गिरिराज शर्मा है, पहले भी चुनाव लड़ते रहे हैं। इन चार नामों की चर्चा तो है, उसके बाद कोई नाम सुनाई नहीं पड़ता। यानी कि फरीदाबाद की नौ विधानसभा सीटें, फरीदाबाद लोकसभा की नौ विधानसभा सीटें, जिनमें से कि दिल्ली का संपर्क बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ पर किसी भी प्रकार का aam aadmi party के कार्यकर्ताओं के प्रति, नेताओं के प्रति, प्रत्याशियों के प्रति जनता के बीच कोई रुझान नहीं दिखाई पड़ता। सुनीता केजरीवाल यहाँ पर आकर के चली गई, भगवंत मान यहाँ पर आकर चले गए, संजय सिंह यहाँ पर आकर चले गए, मनीष सिसोदिया रोड शो कर चले गए, बड़े-बड़े दिग्गज आकर के चले गए, लेकिन जनता पर उसका क्या असर है? हमने आपको बताया कि फरीदाबाद की नौ की नौ विधानसभाओं में ऐसी कोई विधानसभा दिखाई नहीं पड़ रही जिसके अंदर कि aam aadmi party जमानत बचाने वाली बात दूर की बात है, अपनी प्रेजेंस भी दर्ज करा पाए, अपनी उपस्थिति भी ठीक से दर्ज हो। आप हमारी बात से कितना सहमत हैं कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।